रोज नौकरी ढूनने के लिए निकलती थी और मायूस वोकर वापूस आती थी मामा पीछे लगा हुआ था सर चुपाने के लिए कोई जगा नी थी इंतिहार नार्थ की डेट आगे निकलती चरी जारी थी साल जाय नी करना चाहती थी सर सर चुपानी के लिए च्छत नहीं थी सर, खाने को कुछ नहीं था, पैसे नहीं थे, मर मार के एक धाबी की नौकिरी मुदी सर, चाय के धाबी, बहाँ पे भी हरासा करने के लिए लोग आ गए, बस इसी तरह के हालात की वज़ा से एक कदम उठाना पड़ा, मैंने तो यह अंदाजा लगाया कि सर, गरीब के लिए यह यह दुनिया नहीं है, सर. देखो बख्ताबी, पुले सफसरों को ना, यह आँशों की जबान समझने हैं था, लेहाजा जो भी बात करनी है, ज़स बात को साइब में रखके मुझे साफसा बता हूँ, समझी। चेसा बुभी एक में प्रृस्रीए, समझी ऑटूर साफसा बश्र करें सर इस तरह सिलसलह चल रहा था, कि एक दन हगशाती तरह डिलावर सर समुलाकात होई, वो मुझे अपने साथ ले गए सर नौकरी दी इज़त दी अच्छे सलूट से रखा सर उनके बड़े इसानात है मुझे और सारे इसानों का सिला तुमने उनको ये दिये सर बड़ी दफ़ा कोशिश की कि मैं उने सच बता दो लेकिन हिमत ही नहीं पड़ती थी सोचती थी कि मेरे बारे में है सच जानके वो मुझे से कितनी नफरत करेंगे मेरे नाम सुनना पसंद नी करेंगे मुझे कभी जिन्दगे बे माफ नी करेंगे तुम्हें कोई वाकी फर्द पढ़ता है इसाना जी सेर अब एक बात सच सच बता दो अख्तामर क्या तुम वही लड़की है जिसने खुफिया तोर पे शाहना के केस में शीदे के खिलाफ बिया दिया था क्या चाहती थी तु सर इंसाफ शाहना के लिए शाहना का मुजरिम अब यू बहार गूम रहे सर सीची टीवी पुटेज बिल गई है और सस्पेक्ट इसमें बाजिय तोर पढ़ने जरा आए कौन है सर कोई अंदर का ही बंदा लगता है ठीक है मैं देख कर आता हूँ उसे लॉक अप कराए यह मतख तो नहीं लगना मुझे है अले नहीं सर वो तो धान पांसा है यह तो उंचा लंबा अग्मी है सर जोन करके चेप करते हैं जी हलो यह मेरे पास एक लड़की की कुछ तरह टीटेल्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जरा मुझे बताई का कौन है जी जी आन नाम इसका है बक्तावर पाबा जिसका डर्थ हाव हो गया पुलीस अमीन को और्यस करके ले गया सीची डीवी पोटेज में सब रिवीव हो गया वाट